स्टोरी के स्टार्ट में हम ब्रूस को एक बस में ट्रैवल करते हुए देखते हैं, जहां उसे एक न्यूज़पेपर से पता चलता है कि नौ साल की रेबेका ग्रीन तीन दिनों से गायब है। ये बात पता चलते ही ब्रूस उस छोटे से गांव में चला जाता है जहां से रेबेका ग्रीन गायब हुई थी। उस गांव में जाते ही ब्रूस को हर जगह गामा रेडिएशंस फील होती हैं, यहां तक कि जमीन में भी। एंड उसी जगह ब्रूस को एक लड़की का हेयर क्लिप दिखता है, बट इससे पहले कि ब्रूस कुछ करता, अनफॉर्चुनेटली दो पुलिस ऑफिसर्स आके ब्रूस को अरेस्ट कर लेते हैं। एंड अब कोई भी ऑप्शन ना बचने की वजह से ब्रूस Hulk में कन्वर्ट हो जाता है। Hulk उस पुलिस ऑफिसर को अपने हाथों से क्रश करने के बाद उस अंधेरी रात में रेबेका को ढूंढने चला जाता है और थोड़ी देर में Hulk को किसी चीज की स्मेल आती है एंड अचानक से उस पर एक मॉन्स्टर अटैक कर देता है। Hulk इस अटैक को डॉज करते हुए उस मॉन्स्टर पे अटैक करना स्टार्ट कर देता है, बट पानी में उस मॉन्स्टर की रिफ्लेक्शन देखने के बाद Hulk चौंक जाता है क्योंकि वो मॉन्स्टर और कोई नहीं बल्कि खुद रेबेका थी, जो कि गामा म्यूटेशन की वजह से एक मॉन्स्टर बन गई थी। ये बात पता चलते ही Hulk उस मॉन्स्टर की सारी की सारी गामा रेडिएशन एब्जॉर्ब कर लेता है एंड रेबेका को बचा के ब्रूस उस गांव को छोड़ के चला जाता है।